Hello everyone, welcome to Ravi Aditi classes. आज की वीडियो का टॉपिक है sources of the Indian constitution. तो इस वीडियो में हम भारतीय संविधान के जो indian constitution के सोर्सेज हैं, कहाँ कहाँ से indian constitution में क्या-क्या चीज़ें ली गई हैं, इनसे रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को कवर करने वाले हैं। फ्रेंड्स, मैंने सभी क्वेश्चन सिलेक्टेड और इंपॉर्टेंट लिए हैं। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल रहने वाली है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन है, what is the single largest source of the Indian constitution? भारतीय संविधान का एकमात्र सबसे बड़ा स्रोत क्या है? सो, एकमात्र जो सबसे बड़ा सोर्स है वो है friends government of India act 1935। Hindi में इसे बोलेंगे भारत शासन अधिनियम जो 1935 है, ये सबसे बड़ा लार्जेस्ट सोर्स है indian constitution का। देखिए फ्रेंड्स, जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 था, इसका उद्देश्य क्या था? इसका उद्देश्य था कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के लिए और भी जो प्रोविजंस हैं उनको लेके आना, और इसे ब्रिटिश पार्लियामेंट के द्वारा अगस्त 1935 में जो है इसे पास किया गया था। ये longest, it was the longest act जो कि ब्रिटिश पार्लियामेंट के द्वा-, ब्रिटिश पार्लियामेंट के द्वारा उस टाइम पे इनेक्ट किया गया था। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फीचर्स हैं इसके बारे में। अगला क्वेश्चन है, from where is the 5 year plan taken in the Indian constitution? भारतीय संविधान में जो पंचवर्षीय योजना है ये कहाँ से ली गई है? तो पंचवर्षीय योजना को लिया गया है सोवियत यूनियन यानी सोवियत संघ से। अच्छा फ्रेंड्स, अगर 5 ईयर प्लान की बात करते हैं सो क्यों ये पंचवर्षीय योजनाएं भारत में आई थी? ताकि भारत की जो इकोनॉमिक कंडीशन थी उस टाइम पे उसमें इंप्रूवमेंट ला सके, अलग-अलग सेक्टर वाइज जो है इंप्रूवमेंट ला सके, उसके लिए पंचवर्षीय योजना को लाया गया था। एक क्वेश्चन ये बनता है कि 5 ईयर प्लान को इम्प्लीमेंट करने वाले पहले पर्सन कौन थे? तो उनका नाम हमें ध्यान रखना है जोसेफ स्टालिन। फर्स्ट पर्सन थे जिन्होंने 5 ईयर प्लान को इम्प्लीमेंट किया था। कहाँ? सोवियत यूनियन में। कौन से ईयर में? 1928 में। सबसे पहला जो 5 ईयर प्लान है वो इंडिया में कब शुरू हुआ था? सो इंडिया में 5 ईयर प्लान की शुरुआत हुई थी 1951 से। पहला चला था 1951 से 56 तक। तो वैसे इस पर एक अलग सी वीडियो भी है, आप लोग उसमें देख सकते हैं, उसमें डिटेल वाइज आपको सभी चीज़ें बताई गई हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, from where has the parliamentary system of government and the cabinet government system been adopted in India? Bharat में सरकार की जो संसदीय प्रणाली है और कैबिनेट सरकार प्रणाली है ये कहाँ से ली गई है? तो इसे लिया गया है फ्रेंड्स ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन से इसे लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the concept of concurrent list in the Indian constitution has been taken from which country? भारतीय संविधान में जो समवर्ती सूची की अवधारणा है किस देश से ली गई है? आंसर है इसे लिया गया है ऑस्ट्रेलिया से।
कॉन्करेंट लिस्ट या इसे थर्ड लिस्ट कहें या तीसरी सूची कहें तो भारत के संविधान की जो, जो सेवेंथ अनुसूची है, सेवेंथ शेड्यूल है, उसमें दिए गए 52 सब्जेक्ट्स की ही ये सूची है कॉन्करेंट लिस्ट। अगला question, from which country has the language of the preamble been taken in the Indian constitution? भारतीय संविधान में प्रस्तावना की भाषा किस देश से ली गई है? इसे लिया गया है ऑस्ट्रेलिया के कॉन्स्टिट्यूशन से। अगला क्वेश्चन है, from which country have the directive principle of state policy been taken? राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत किस देश से लिए गए हैं? आंसर है आयरलैंड से लिया गया है इसे। जो सोर्स है डीपीएसपी का, ये स्पेनिश कॉन्स्टिट्यूशन या आप कह लीजिए कि जो स्पेनिश संविधान है उस वहाँ वो है इसका मेन सोर्स, जहाँ से आयरिश कॉन्स्टिट्यूशन भी आया था। डीपीएसपी का वर्णन है आर्टिकल 36 से 51 तक और पार्ट कौन सा है? Part number fourth. एग्जाम में कई बार डायरेक्टली यही पूछ लेते हैं कि डीपीएसपी कौन से पार्ट में है या इसके आर्टिकल कहाँ से कहाँ तक है। नेक्स्ट है, from which country the principle of bicameralism has been taken? द्वि सदन का जो सिद्धांत है किस देश से लिया गया है? Right answer is United Kingdom. Bicameral का मतलब होता है two houses at the centre and state level. State level पे भी दो सदन होंगे और राज्य स्तर पे भी दो सदन होंगे। जैसे कि सेंटर में कौन-कौन सी है? लोकसभा और राज्यसभा। वही भारत में छह स्टेट्स में दो हाउसेज हैं, विधानसभा और विधान परिषद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which one is the original act from which the Indian constitution evolved? कौन सा मूल अधिनियम है जिससे भारतीय संविधान विकसित हुआ? Answer is government of India act 1935। Next question, from which country the provision of written constitution in the Indian constitution has been taken? भारतीय संविधान में लिखित संविधान का जो प्रावधान है किस देश से लिया गया है? इसे लिया गया है अमेरिका के कॉन्स्टिट्यूशन से। नेक्स्ट है, from where has the provision of public service commission been taken in the Indian constitution? भारतीय संविधान में लोक सेवा आयोग का प्रावधान कहाँ से लिया गया है? आंसर है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, और सॉरी इसको लिया गया है friends government of India act 1935 से लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, from which country the provision for removal of supreme court and high court जजेस has been taken from the Indian constitution? सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को हटाने का जो प्रावधान है किस देश से के भारतीय संविधान से लिया गया है? तो इसे लिया गया है अमेरिका के कॉन्स्टिट्यूशन से।
अच्छा फ्रेंड्स, अगर हम सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट की बात करें, थोड़े से इसके डिफरेंसेस के बारे में बात करें, तो जो सुप्रीम कोर्ट होता है ये हमारी कंट्री का प्रिंसिपल कोर्ट होता है और हाई कोर्ट किसी भी स्टेट का जो हाईएस्ट जुडिशियल बॉडी होती है वो है हाई कोर्ट। सुप्रीम कोर्ट में होते हैं चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, जो कि इस टाइम पे हैं धनंजय यशवंत चंद्रचूड़, और हाई कोर्ट में उस स्टेट के चीफ जस्टिस होती हैं। एक ही देखिए हमारी कंट्री में जो है वो एक है सुप्रीम कोर्ट, लेकिन हाई कोर्ट्स की बात करें तो 24 हाई कोर्ट्स हैं, ये भी याद रखेंगे। और जो रिटायरमेंट एज होती है सुप्रीम कोर्ट के जजेस की वो 65 इयर्स होती है, जबकि हाई कोर्ट के जजेस की होती है 62 इयर्स। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट जो डिफरेंसेस हैं उनको याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, from which country has the provision of a more powerful lower house has been taken in the Indian constitution. भारतीय संविधान में अधिक शक्तिशाली निचले सदन का प्रावधान ये लिया गया है यूनाइटेड किंगडम के कॉन्स्टिट्यूशन से। अगला क्वेश्चन है, from which country the provision of the speaker in the Lok Sabha has been taken in the Indian constitution. So Lok Sabha अध्यक्ष का प्रावधान ये किस देश से लिया गया है? आंसर है यूनाइटेड किंगडम। और वर्तमान में लोकसभा स्पीकर कौन है, उनका नाम भी हमें याद रखना है, ओम बिरला। अगला क्वेश्चन देखिए, the provision of the post of prime minister in the Indian constitution has been taken from which country. प्रधानमंत्री पद का जो प्रावधान है ये लिया गया है यूके यूनाइटेड किंगडम के कॉन्स्टिट्यूशन से। Next question, article 108, that is the provision of joint sitting of both the houses in the Indian constitution has been taken from which country. So जो आर्टिकल 108 है यानी दोनों सदनों की संयुक्त बैठक का प्रावधान लिया गया है ऑस्ट्रेलिया के कॉन्स्टिट्यूशन से। Next question, from which country the provision of freedom of trade and commerce in the Indian constitution has been taken. भारतीय संविधान में व्यापार और वाणिज्य की स्वतंत्रता का प्रावधान ऑस्ट्रेलिया के कॉन्स्टिट्यूशन से लिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रेसिडेंशियल इलेक्शन का जो मेथड है यानी राष्ट्रपति चुनाव की पद्धति जो है इसका प्रावधान लिया गया है कौन से देश के कॉन्स्टिट्यूशन से? Answer is Ireland. अगला क्वेश्चन है friends, in the Indian constitution the provision that the president nominates members to the Rajya Sabha has been taken from which country. भारतीय संविधान में राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा के सदस्यों को मनोनीत करने का प्रावधान लिया गया है आयरलैंड के कॉन्स्टिट्यूशन से। अगला क्वेश्चन है, from which country the provision for election of Rajya Sabha members has been taken in the Indian constitution. Rajya Sabha सदस्यों का चुनाव का जो प्रावधान है ये लिया गया है साउथ अफ्रीका कॉन्स्टिट्यूशन से। अच्छा फ्रेंड्स, अगर हम राज्यसभा की बात करते हैं तो राज्यसभा को जाना जाता है as a council of states के नाम से भी इसको जाना जाता है और इसकी अध्यक्षता इसकी इस, it is a presided over the vice president of India.
अगला क्वेश्चन है, from which country the provision of the law on which the Supreme Court works has been taken in the Indian constitution. सर्वोच्च न्यायालय जिस कानून पर कार्य करता है उसका प्रावधान लिया गया है जापान के कॉन्स्टिट्यूशन से। Next question, the amendment process of the Indian constitution is influenced by the constitution of which country. जो संशोधन की प्रक्रिया है ये किस देश के संविधान से प्रभावित है? आंसर है साउथ अफ्रीका। यहाँ पे एक और इम्पॉर्टेंट बात ध्यान रखिएगा कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का कौन सा पार्ट है जो कि रिलेट करता है कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट से, तो है पार्ट नंबर 20। और अगर आर्टिकल की बात करते हैं तो जो आर्टिकल 368 है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का वो रिलेटेड है कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट से। अगला क्वेश्चन है, the federal system of India is more similar to the federal system of which country. जो भारत की संघीय प्रणाली है, संघीय व्यवस्था है, ये सिमिलर है कनाडा की फेडरल सिस्टम से। Next question, the division of powers between the union and the states under the Indian constitution is based on which inspiration. भारतीय संविधान के अंतर्गत जो संघ और राज्यों के बीच पावर्स का डिवीज़न है ये किसकी प्रेरणा पर आधारित है? राइट आंसर इज कनाडा से। Next question, the idea of fundamental duty in the Indian constitution has been taken from the constitution of which country. मौलिक कर्तव्यों का विचार लिया गया है रशिया के कॉन्स्टिट्यूशन से। इसके बाद देखिए फंडामेंटल राइट्स की बात करते हैं तो जो मौलिक अधिकार हैं, मौलिक अधिकार लिए गए हैं अमेरिका के कॉन्स्टिट्यूशन से। अब बात करते हैं फ्रेंड्स थोड़ा सा फंडामेंटल राइट्स के बारे में। तो देखिए क्वेश्चन यहाँ पे एग्जाम में ये बन जाता है कि फंडामेंटल राइट्स का वर्णन कौन से पार्ट में है। तो याद रखेंगे फंडामेंटल राइट्स का वर्णन दिया गया है पार्ट नंबर थर्ड में, आर्टिकल 12 से 35 तक दिए गए हैं fundamental rights. Next question, from which country did the framers of the constitution of India adopt the idea of judicial review. Bharat के संविधान निर्माताओं ने किस देश से न्यायिक समीक्षा का विचार अपनाया? तो इसे लिया गया अमेरिका के कॉन्स्टिट्यूशन से। नेक्स्ट क्वेश्चन, कानून का समान संरक्षण यानी इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ, ये फ्रेज लिया गया है अमेरिका कॉन्स्टिट्यूशन से। Next question, the rule of nomination of Rajya Sabha members by the president was taken from the constitution of which country. राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा सदस्य के मनोनयन का जो नियम है ये लिया गया है आयरलैंड कॉन्स्टिट्यूशन से।
Next question, the idea of including fundamental duties in the Indian Constitution has been taken from the Constitution of which country? मूल जो मूल कर्तव्य हैं या मौलिक कर्तव्य हैं उनको शामिल करने का विचार आया फॉर्मर सोवियत यूनियन से। नेक्स्ट है, which country first adopted the federal government system? किस देश ने सबसे पहले संघीय शासन प्रणाली को अपनाया? तो आंसर है कनाडा ने। अगला क्वेश्चन है, in which country did the parliamentary system of governance first develop? संसदीय शासन प्रणाली सर्वप्रथम किस देश में विकसित हुई? तो ये विकसित हुई ब्रिटेन में। Next question, India has borrowed the concept of concurrent list from the constitution of which country? Bharat ने समवर्ती सूची की जो अवधारणा है इसे लिया है ऑस्ट्रेलिया के कॉन्स्टिट्यूशन से। अगला क्वेश्चन है, process established by law as enshrined in the Indian constitution, यानी भारतीय संविधान में प्रतिष्ठापित कानून द्वारा स्थापित जो प्रक्रिया है इसे लिया गया है फ्रेंड्स जापान के कॉन्स्टिट्यूशन से। क्वेश्चन है, from where has the process of law making in the Indian constitution been taken? भारतीय संविधान में कानून बनाने की प्रक्रिया कहाँ से ली गई है? तो इसे लिया गया है ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन से। Next question, from where has the system of governance been adopted in India? Bharat में सरकार की प्रणाली कहाँ से ग्रहण की गई है? तो राइट आंसर है ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान में जो रूल ऑफ लॉ है यानी कानून का शासन है किस देश से प्रेरित है? आंसर इज यूनाइटेड किंगडम, या इसे आप ब्रिटेन भी कह सकते हैं। नेक्स्ट है friends question, emergency provisions in the Indian constitution, the government of India act 1935 has been taken from the constitution of which country? भारतीय संविधान में आपात संबंधी उपबंध भारत शासन अधिनियम 1935 किस देश के संविधान से लिया गया है? आंसर है जर्मनी के वीमर कॉन्स्टिट्यूशन से। Next question, the authority of Supreme Court as a guardian of the constitution has been taken from which constitution of the world? संविधान के संरक्षक के रूप में सर्वोच्च न्यायालय का अधिकार विश्व के किस संविधान से लिया गया है? आंसर है यूएस कॉन्स्टिट्यूशन से। Next question, the concept of liberty, equality and fraternity mentioned in the Indian constitution is inspired by. तो भारतीय संविधान में जो स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व की अवधारणा है ये प्रेरित है फ्रांस कॉन्स्टिट्यूशन से। Next question, from which country did the colonial government borrow the post of collector in India? तो भारत में कलेक्टर का जो पद है ये लिया गया है इंग्लैंड के कॉन्स्टिट्यूशन से।
अगला क्वेश्चन है, from which country the provision of equality before law has been taken. कानून के समक्ष समानता का जो प्रावधान है ये लिया गया है कहाँ से? इंग्लैंड के कॉन्स्टिट्यूशन से। Next question, which country gave the concept of sovereign parliament. संप्रभु संसद की अवधारणा ली गई है इंग्लैंड के कॉन्स्टिट्यूशन से। Next question, from which country's constitution the rights of the executive regarding the suspension of fundamental rights given by the Indian constitution has been taken. भारतीय संविधान द्वारा जो मौलिक अधिकार के निलंबन के संबंध में जो कार्यपालिका को अधिकार दिए गए हैं ये किस देश के संविधान से लिया गया? तो इसे लिया गया है जर्मनी के कॉन्स्टिट्यूशन से। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है the concept of parliamentary privilege in the Indian constitution is based on the constitution of which country. भारतीय संविधान में जो संसदीय विशेषाधिकार की अवधारणा है इसे लिया गया है ब्रिटेन यूनाइटेड किंगडम के कॉन्स्टिट्यूशन से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which system has been included in the Indian constitution on the constitutional ideas of the USA. USA के संवैधानिक आदर्शों पर भारतीय संविधान में किस प्रणाली को शामिल किया गया है? तो सिंपल पूछा गया है कि यूएस के कॉन्स्टिट्यूशन से क्या लिया गया। एक तो हो गया यहाँ पे फेडरल सिस्टम, दूसरा फंडामेंटल राइट्स, तीसरा है independent and impartial supreme court and judicial review. तीनों ही चीज़ें ली गई हैं भारतीय यूएस के कॉन्स्टिट्यूशन से। अगला क्वेश्चन देखिए, who among the following left the most profound influence in the making of Indian constitution. भारतीय संविधान के निर्माण में सबसे जो गहरा प्रभाव है ये छोड़ा है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 ने। अगला क्वेश्चन है, from which country the system of supreme court has been taken in the Indian constitution. भारतीय संविधान में सर्वोच्च न्यायालय की व्यवस्था ली गई है यूएसए के कॉन्स्टिट्यूशन से। अगला क्वेश्चन है, which did where did the inspiration for the ideals of liberty, equality and fraternity enshrined in the preamble of constitution of India come from. Bharat के संविधान की जो प्रस्तावना में स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व के आदर्शों की प्रेरणा कहाँ से मिली? तो ये मिली प्रेरणा फ्रेंच रेवोल्यूशन से। अगला क्वेश्चन है, which one of the following features is common to Indian federation and the American federation. कौन सा ऐसा फीचर है जो कि भारतीय और अमेरिकी परिसंघ में समान रूप से पाया जाता है? तो वो है federal supreme court for the election of constitution, यानी संविधान के निर्वाचन के लिए जो फेडरल सुप्रीम कोर्ट है ये दोनों में कॉमन है।
अगला question, which of the following is the constitutional document which has a profound influence in the framing of Indian constitution? सबसे गहरा प्रभाव पड़ा है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 का। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में फंडामेंटल राइट्स के संविधान से लिए गए हैं, तो जो मूलभूत अधिकार यानी जो फंडामेंटल राइट है उन्हें लिया गया है यूएसए के कॉन्स्टिट्यूशन से। नेक्स्ट है, the emergency powers of the president of India are the gift of which of the following countries? Bharat के राष्ट्रपति की आपातकालीन शक्तियाँ किस देश की देन है? तो ये लिया गया है फ्रेंड्स कहाँ से? जर्मनी के वीमर कॉन्स्टिट्यूशन से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, suspension of fundamental right during emergency in Indian constitution is inspired from which country's constitution? आपातकाल के दौरान जो मौलिक अधिकारों का निलंबन है किस देश के संविधान से प्रेरित है? यह है जर्मनी के वीमर कॉन्स्टिट्यूशन से। अच्छा फ्रेंड्स, अगर हम इमरजेंसी की बात करें तो तीन इमरजेंसी हैं हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में। सबसे पहले है नेशनल इमरजेंसी जिसका वर्णन है आर्टिकल 352 में। उसके बाद देखिए स्टेट इमरजेंसी या प्रेसिडेंशियल रूल जिसे हम कहते हैं, ये आर्टिकल 356 में है। और जो फाइनेंशियल इमरजेंसी है इसका वर्णन है आर्टिकल 360 में। सो, ये तीन तरह की इमरजेंसीज हैं जिनको डिक्लेयर किया जा सकता है। एक यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट बात है, जब नेशनल इमरजेंसी लगती है उस दौरान देखिए जो फंडामेंटल राइट्स होते हैं वो हमारे सस्पेंड हो जाते हैं, लेकिन जो आर्टिकल नंबर 20 है जिसमें कहा गया है protection in respect of punishment for offences, और आर्टिकल 21 जो है protection of life and personal liberty, ये सस्पेंड नहीं हो सकते हैं। ये दो आर्टिकल के बारे में ज़रूर ध्यान रखिएगा, बाकी सभी फंडामेंटल राइट्स को सस्पेंड किया जाता है जब भी इमरजेंसी लगती है। अगला क्वेश्चन है, the framers of the constitution of India borrowed the concept of fundamental rights from. तो फंडामेंटल राइट्स को लिया गया है यूएसए के कॉन्स्टिट्यूशन से। नेक्स्ट है, अमेरिका के कॉन्स्टिट्यूशन से क्या अडॉप्ट किया गया है? तो राइट आंसर हो जाएगा जुडिशियल रिव्यू, फंडामेंटल राइट्स और मेथड ऑफ रिमूवल ऑफ जजेस ऑफ द सुप्रीम कोर्ट, ये सभी चीज़ें ली गई हैं। इसके बाद मौलिक अधिकार के संविधान से प्रेरित है, आंसर है America. From which feature did the framers of the constitution adopt from the constitution of America? अब देखिए अमेरिका से किस विशेषता को अपनाया है? Method of removal of जजेस ऑफ द सुप्रीम कोर्ट, कि सुप्रीम कोर्ट के जजेस को हटाने का जो मेथड है ये अपनाया है अमेरिका के कॉन्स्टिट्यूशन से। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के संविधान में जो प्रियम्बल का आइडिया है वो कहाँ से लिया गया है? तो प्रियम्बल का आइडिया लिया गया है यूएस कॉन्स्टिट्यूशन से। Next question, from where has the concept of union of states been obtained in the Indian constitution? Bharat के संविधान में राज्यों के संघ की जो अवधारणा है ये लिया गया है कनाडा के कॉन्स्टिट्यूशन से।
Next question, from which country the principle of liberty, equality and fraternity included in the preamble of the Indian Constitution has been taken? भारतीय संविधान की प्रस्तावना में जो शामिल है स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व का सिद्धांत किस देश से लिया गया है? Right answer is France. अगला क्वेश्चन देखिए, from which country the ideal of social, economic and political justice has been taken in the preamble of Indian constitution? भारतीय संविधान की प्रस्तावना में सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय का आदर्श ये लिया गया है रशिया के कॉन्स्टिट्यूशन से। नेक्स्ट है the preamble in the Indian constitution. तो प्रियम्बल जो है भारतीय संविधान की जो प्रस्तावना है किस देश के संविधान से ली गई है? तो इसे लिया गया है फ्रेंड्स अमेरिका के कॉन्स्टिट्यूशन से। ठीक है, प्रियम्बल का ध्यान रखेंगे। इसके बाद अगला question, the supremacy of the constitution in the Indian constitution has been taken from the constitution of which country? भारतीय संविधान में संविधान की सर्वोच्चता किस संविधान से लिया गया है? आंसर है अमेरिका से। नेक्स्ट है from where has the appointment of राज्यपाल, ये राज्यपाल होगा यानी governor, been taken in the Indian constitution? तो भारतीय संविधान में राज्यपाल की नियुक्ति को कहाँ से लिया गया है? कनाडा के कॉन्स्टिट्यूशन से। Next question, from where has the provision of independence of judiciary been taken in the Indian constitution? भारतीय संविधान में न्यायपालिका की स्वतंत्रता का प्रावधान लिया गया है अमेरिका कॉन्स्टिट्यूशन से। Next question, the provision of residuary powers with the centre has been taken from the constitution of which country? तो अवशिष्ट शक्तियां केंद्र के पास जो प्रावधान है इसे लिया गया है कनाडा के कॉन्स्टिट्यूशन से। Next question, which country's constitution has taken the provision of impeachment on the elected president? तो भारतीय संविधान में निर्वाचित राष्ट्रपति पर महाअभियोग का जो प्रावधान है ये लिया गया है फ्रेंड्स अमेरिका के कॉन्स्टिट्यूशन से। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में जो वाइस प्रेसिडेंट का पोस्ट है ये प्रोविज़न कहाँ से लिया गया है? तो उपराष्ट्रपति पद के प्रावधान को लिया गया है अमेरिका कॉन्स्टिट्यूशन से और जगदीप धनखड़ जो है इस टाइम पे हमारे वाइस प्रेसिडेंट हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, from where has the provision for the method of removal of जजेस of supreme court and high court been taken? Supreme court और हाई कोर्ट के न्यायाधीशों को हटाने की विधि का प्रावधान अमेरिका के कॉन्स्टिट्यूशन से लिया गया। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान में फाइनेंशियल इमरजेंसी का प्रावधान कहाँ से लिया गया है? तो वित्तीय आपातकाल का जो प्रावधान है ये कॉन्सेप्ट अमेरिका से लिया गया है और फाइनेंशियल इमरजेंसी का वर्णन कौन से आर्टिकल में है? 360 में।
नेक्स्ट है from where has the republican system been taken in the Indian constitution. भारतीय संविधान में जो गणतंत्र व्यवस्था है इसे लिया गया है कहाँ से? आंसर है फ्रांस कॉन्स्टिट्यूशन से। Next question, from where has the provision of electoral college of the president been taken in the Indian constitution. भारतीय संविधान में राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल का प्रावधान या इसकी जो व्यवस्था है इसे लिया गया है आयरलैंड कॉन्स्टिट्यूशन से। अगला क्वेश्चन है the process of election of members in Rajya Sabha has been taken from the constitution of which country. Rajya Sabha में सदस्यों के चुनाव की प्रक्रिया किस देश के संविधान से ली गई है? आंसर है साउथ अफ्रीका। अगला question, from which country's constitution the provision of sovereignty article in the Indian constitution has been taken. तो भारतीय संविधान में जो संप्रभुता अनुच्छेद या फिर परमाधिकार लेख है इसका प्रावधान लिया गया है ब्रिटेन यूनाइटेड किंगडम के कॉन्स्टिट्यूशन से। तो फ्रेंड्स यहाँ हमारे क्वेश्चंस तो कंप्लीट होते हैं। टाइम आता है टेस्ट का, जिसमें दो क्वेश्चंस हैं। तो पहला क्वेश्चन है the amendment process of the Indian constitution is influenced by the constitution of which country. तो जो संशोधन की प्रक्रिया है इसका प्रावधान किस देश से लिया गया? दूसरा क्वेश्चन है जो कॉन्करेंट लिस्ट का कॉन्सेप्ट है यानी समवर्ती सूची का जो कॉन्सेप्ट है ये किस कंट्री से लिया गया है? तो इन दोनों क्वेश्चंस के आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। इसी के साथ फ्रेंड्स इंपॉर्टेंट क्लास हमारी यहाँ पे कंप्लीट होती है। Thank you so much for watching this video.